सभी मित्रों को मेरा प्यार बरा नमस्कार जैस्रीडाम दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको चार ऐसे सुत्र बताऊंगा जिनको जानने के बाद, जिनको समझने के बाद, जिनको एकसेप्ट करने के बाद जीवन में आपके पास कभी भी पैसे की कोई कमी नहीं रहेगी जीवन में कोई तनाव रहेगा ही नहीं आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा यदि आप चाहते हैं कि मा लक्ष्मिय की किरपा आपके उपर सदेव बनी रहे आपके सरीर में कोई बिमारी ना हो, कोई टेंसन ना हो जीवन में तो आज की वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाती है चार ऐसे सुत्र जो हमारे ध्रम शास्त्रों से लिए गए हैं मैं आपको बताओंगा और मेरा अपना अनुभव है यदि आपने ने अक्सेप्ट किया तो आपका जीवन बदल जाएगा पूरी जानकारिया आप तक पहुँचाओंगा लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाओं मैं आपको बतादू यदि आप जोतिस के दौरा अपनी समस्त प्रकार की समश्चाओं का समधान चाहते हैं यदि दोस्तों आप बहुत अच्छी स्रेणी के गवर्मेंट लेव सर्टिफाइड राशी रतन खरीदना चाहते हैं तो आप हमसे संपरक कर सकते हैं हमारे यहां से सभी प्रकार की रतनों की अंगूठिया बनाकर सिद्ध पुजा पाठ करके देश-विदेश में भेरी जाती है तो चलिए विशे में आगे बढ़ते हैं यदि आप बहुत सारा पैसा कमाना चाहते हैं और मा लक्षमी कभी आपसे नराज ना हो हमेशा उनका आशिरवाद आपके उपर बना रहे तो सबसे पहले समय के महतु को समझिएगा जिस व्यक्ति ने समय के महतु को समझ लिया वैं जीवन में कभी उसके पास पैसे कमी नहीं रहती प्राते काल हमें क्या करना चाहिए दोपैरी में विसराम का समय होता है साएकाल में बहुत ज़्यादा बातचीत और घर में चिक्चिक बाजी कलेश नहीं करना चाहिए भगवान का बजन करते हुए समय बिताएं रात्री में घर रहस्त के कारी है किस समय हमको क्या करना है किस काम के लिए कौन सी टाइमिंग 24 गंटे में सबसे बढ़िया है अगर आपने ये चीज को पॉइंट आउट कर लिया तो सभी देवता आपसे प्रसंद हो जाएंगे आपके बिगड़े हुए गरेनक्सतर भी आपको अच्छा फ़ल परदान करना प्रारंब कर देंगे समय के महत्व को समझे और टाइमिंग के साथ काम हो की दिन में मदिरापान ना करें प्रादेकाल और साइकाल में कलेश ना करें घर में जगड़ा ना करें मदिरापान कभी भी ना करें लेकिन दिन में बिल्कुल ना करें अगर आपने समय के महत्व को समझ लिया तो जिन्दगी में काम्याभी जख मार के आपके पीछाएगी नंबर दो त्योहारों के महत्व को समझ ये होली है दिपावली है क्रस्ण जर्माष्टमी है सिव महारात्री है हमारे हिंदू धरम के समस्त त्योहार हमारे रिष्यों ने, हमारे वैज्ञानिकों ने, इन में पूझा पाठ करने की एक परंपरा चलाई थी, आप भी आप देखते होंगे गाउं में, त्योहारों में पूझा पाठ जब तब हवन आधी करने कराने का एक विधान है, उसका रिजन है, और उसका रिजन यह है, कि त्योहार में किया हुआ पाप भी, त्योहार में किया हुआ पुन्य भी, करोडो गुना फल दायक हो जाता है, यदि आपने होली में, दिपावली में कोई साधना की, कोई मंतर जाप की आपनी जानकारी के हिसाब से, तो वहें आपको करोडो गुना फल प्रदान करने वाला हो जाता है ऐसा पुन्य हो जाता है कि सारे पाप व्यक्ति के नश्ट हो जाते हैं त्योहारों में साधना करने से व्यक्ति को बहुत एनर्जी मिलती है बहुत जादा उर्जा मिलती है जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं कुछ करना चाहते हैं तो त्योहारों के महत्व को सम गए लिए नमबर तीन तीरत हो के मेहतु को समझें हैं अन्यक शेत्र मे ईक्षak मापन तीर तक सेत्र किशी में किया हुआ पाप तीरत में किया हुआ आकर नश्ट हो सकता है पश्चाताप करने से पुन्य करने से सहे लेकिन तीर्त अक्सेत्र में किया हुआ पाप वज्र लेपो भविश्वती कोई कंडिसन नहीं है कि नश्ट हो जाए इसलिए साल में एक या दो बार तीर्त में जाईए वहाँ आपने एक शमता के अनुसार आप दान पुन्य मंत्र जाप साधना कीजिएगा तीर्त में दानपुन करने से करोडो गुना फल होता है घर में मंत्र जाप करने से एक फल होता है तुलसी जी के सामने बैठ कर मंत्र जाप करने से दस गुना फल होता है सरोवर के किनारे बैठ करके हजार गुना होता है मंदर में बैट करके जब करने से 10,000 गुना लेकिन तीर तक सेत्र में सिद्धिस्थान में गंगा जी के तटपर मंतर जाप साधना करने से करोडो गुना अनंत गुना फल होता है जितना पूरे साल आप जब तप करके पुन्य कमाते हो सिद्धिस्थान में तीर्थ में गंगा जी के तट पर एक माला मंत्र जाप करने से उतना पुन्य मिल जाता है दोस्तों कोई कमी आपके पास में जीवन में पैसे की नहीं रहेगी यदि आपने इस सुत्र को समझ लिया, एक्सेप्ट कर लिया, हिर्दैंगम कर लिया नंबर चार, तपस्वियों के महत्व को समझे, कभी-कभी हम किसी काम में उलजकर रह जाते हैं लेकिन किसी व्यक्ति की तपश्चा साधना इतनी होची होती है, उसका एनर्जी लेविल इतना अच्छा होता है कि किसी के पैर हमारे घर में पढ़ जाएं, हमारी कुटे हम पढ़ जाएं, तो बिगड़े हुए काम बनने प्रारम बोजाते हैं उसके बिना कुछ किये, किसी भाग्यवान व्यक्ति के हमारे जीवन में आने से हमारा जीवन बदल जाता है जो तपस्वी हैं, जो सिद्ध हैं, जो भगवान के भक्त हैं, जो सादक हैं, कभी उनका भूल कर भी अपमान न करें और जितना हो सके उन्हें अपने जीवन में उनका सम्मान करें, जहां तक हो सके धन से, वस्तर से, भोजन से उनकी सेवा करें तपस्मियों का सम्मान भी आपके जीवन को बदल करके रखते हैं तो चार बाते आपके ग्रहनक सतर कैसे भी हैं किसी भी ग्रह की महादसा है किसी भी ग्रह की अंतर कुछ भी नेगेटिव है आपके जीवन में अगर चार बाते आपने समझ ली तो जीवन में आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना पड़ेगा कभी आपको पैसे की कमी नहीं लगेगी ये मेरी जिम्मेदारी है इस बात के दोस्तो मैं काम ना करता हूँ आज कभी से आपको अच्छा लगा होगा और यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दिया करो वीडियो को लाइक कर दिया करो और जोतिस दिखाने के लिए हस्तरेखा दिखाने के लिए राज्ति रतन खरीदने के लिए या अन्य कोई भी आपका क्वेश्चन है उसके लिए आप सीधे सीधे मुझे वाटसप कर सकते हैं मुझे कॉल कर सकते हैं और काम ना करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी जल्दी ही मिलेंगे किसी ऐसी शानदार जानकारी के साथ पविश्य में वी तर तक के लिए नवश्कार